बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहुत खुशामदीद कहती हूँ आप सबको Home Food Diaries पे। आज आप लोगों के लिए बहुत ही लजीज और बहुत ही चटपटी डिश की रेसिपी लेके आई हूँ, चिकन स्पाइसी Crispy Pakora की, और बहुत ही मज़ेदार ये बनकर तैयार होते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत ही बजट फ्रेंडली रेसिपी है। एक पाव चिकन में ही आप डिश भरकर ये पकौड़े तैयार कर सकते हैं। और उससे भी अच्छी बात यह है कि आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा और झटपट से आप इसे तैयार कर सकते हैं। आपके घर के चटोरों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और आइडियल रेसिपी है। तो रेसिपी का आपने कोई भी पार्ट मिस नहीं करना। तो चलिए शुरू करते हैं। जी, lachydaar chickenpakora बनाने के लिए जो मसाला जात चाहिए वो आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं। एक एक टेबलस्पून यहाँ मैंने कुटी हुई लाल मिर्च और पिसी हुई लाल मिर्च ली है। एक टेबलस्पून के करीब ही हम नमक इस्तेमाल करेंगे। आधा चम्मच मैंने यहाँ हल्दी, एक चम्मच ज़ीरा और एक चम्मच कुटा हुआ धनिया पाउडर है। इसके अलावा अनारदाना, कसूरी मेथी एक एक टेबलस्पून है, हाफ टेबलस्पून हमारे पास यहाँ ज़ीरा पाउडर है। लहसुन अदरक का पेस्ट इस्तेमाल कर रही हूँ मैं एक टेबलस्पून, हरी मिर्चें हैं तीन से चार, लेमन जूस है चार चम्मच, और इसके अलावा पपाया पाउडर हाफ टेबलस्पून इस्तेमाल करेंगे, फ्रेश धनिया ले लेंगे। बेस बनाएंगे इसकी हम तीन चम्मच यहाँ चावल का आटा है और एक कप यहाँ हम बेसन इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा दो मीडियम साइज़ के मैंने यहाँ प्याज लच्छेदार काट लिए हैं, वो इसमें जाएंगे। सबसे पहले हम चिकन रेडी कर लेते हैं। 300 ग्राम चिकन के हमने यहाँ बिल्कुल बारीक क्यूब्स कट कर लिए हैं। अब यहाँ देखिए हमारे चिकन के क्यूब्स ना बहुत बड़े साइज़ के हैं और ना ही इंतहाई छोटे साइज़ के। तो चिकन रेडी हो चुकी है। नमक के साथ इसकी मैरिनेशन कर रही हूँ। लहसुन अदरक का पेस्ट जो हमने शामिल करना था आधा इसमें शामिल कर दिया है। इसके अलावा पपाया पाउडर है, लेमन जूस है और मैंने हरी मिर्चें शामिल की हैं। तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब तक हम इसकी बेस तैयार कर लेते हैं इसको साइड पर रख देंगे। यहाँ मैंने सबसे पहले बेसन चावल का आटा शामिल किया है। एक आलू को छील के उन्हें भी बारीक मैंने ग्रेट कर लिया है। इसके अलावा लच्छेदार प्याज, धनिया, लहसुन अदरक का बकाया पेस्ट, बकाया हरी मिर्चें और इसके अलावा तमाम मसाला जात जो मैंने शुरू में मेंशन किए मैंने शामिल कर दिए हैं। तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद लास्ट में मैं इसमें बिल्कुल चुटकी भर बेकिंग सोडा शामिल करूँगी। इसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे गूंदते जाएंगे। अब देखिए हमने थिक सा गूंदना है क्योंकि चिकन शामिल होगी और उसमें भी थोड़ा सा मॉइस्चर होगा। तो यहाँ मैंने चिकन शामिल करके इसको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और बिल्कुल लास्ट में आपने दो टेबलस्पून ऑयल शामिल करना है। यहाँ इसको तलने के लिए हमारा ऑयल बिल्कुल रेडी हो चुका है।
अब हम पकोड़े के बैटर को ऑयल में डायरेक्ट शामिल कर लेंगे, बिल्कुल ही कोई मैरिनेशन टाइम नहीं है इसमें। अब आप देखिए कि मैंने पकोड़े डालना शुरू कर दिए हैं, बस जितने आपके कढ़ाई में आराम से आ जाएं आपने उतने ही शामिल करने हैं। अब मैं इसे हाथ से बना रही हूँ, आप चाहें तो बिल्कुल चम्मच का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब आप देखिए हमने बिल्कुल मीडियम आंच पे इसे फ्राई करना है क्योंकि बहुत ही हल्की आंच पे चिकन पानी छोड़ देगा। अब इस तरह से जब इसका अच्छा सा रेड कलर आ जाएगा, गोल्डन ब्राउन सा, आप इसे पलट देंगे। ईच साइड पे आप पाँच मिनट फ्राई कर लें तो टोटल दस मिनट में ये बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएंगे। तो अब हमारे chickenpakora एक तरफ से बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और दूसरी तरफ से मैं इन्हें फ्राई होने दूंगी। अब देखिए दोनों तरफ से परफेक्टली डन हो चुके हैं। अब मैं इन्हें डिश आउट कर लूँगी। अब देखिए कैसे ज़बरदस्त क्रिस्पी पकोड़ा बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। रमज़ानुल मुबारक के लिए भी बिल्कुल आइडियल हैं। आपने बिल्कुल इस रेसिपी को ट्राई करना है। और इसी तरह मैं दूसरा बैच भी फ्राई कर लूँगी। और आप यकीन मानिए कि 300 ग्राम से आप बिल्कुल डिश भर के पकोड़े तैयार कर सकते हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त और आइडियल रेसिपी है ये। यकीनन आज आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो आपने ज़रूर से लाइक देना है, चैनल को अपना सपोर्ट देना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस रेसिपी को ज़रूर से शेयर करें। और इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद आपने मुझे ज़रूर बताना है कि आप लोगों के chickenpakora कैसे बने और आपके घर वालों को कैसे लगे। तो इस ज़बरदस्ती रेसिपी को मैंने सर्व किया है ग्रीन चटनी के साथ और केचप के साथ। तो अगली वीडियो तक के लिए आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Recipe thank you for watching, keep watching my channel. अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।